आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप AWS के अंदर विद इन टेन मिनट्स एक अकाउंट बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कि किस तरीके से आप प्रॉपरली AWS के अंदर एक अकाउंट को बना सकते हैं और उसको कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो अगर आपको भी AWS में एक अकाउंट बनाना है तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र को खोल लेना है और वहाँ पर जाकर सर्च करना है AWS। तो AWS सर्च करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना होगा और नीचे आपको मिल जाएगा A W S dot Amazon dot com. तो इस website को यहाँ से आपको खोल लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं AWS का जो ऑफिशियल website है यहाँ पे खोल के आ गया है। अब यहाँ पे हमें अकाउंट बनाने के लिए Creat a AWS account इसमें आपको क्लिक करना होगा। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और अपना नाम एंटर करने के लिए बताया जा रहा है। तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, हमारा जो ईमेल आईडी है उसको एंटर कर देते हैं और नीचे हमारा जो अकाउंट नेम होगा वो यहाँ पर एंटर कर देते हैं। अभी यहाँ पे वेरीफाई ईमेल एड्रेस में क्लिक करूँगा और इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिक्योरिटी चेक के लिए एक कैप्शन फिल करना होगा। तो इसको देख देख के राइट जो कैप्शन है इसको यहाँ पे फिल कर देते हैं और इसे फिल करने के बाद नीचे जो वेरीफाई ईमेल एड्रेस वाला ऑप्शन है इसमें हम क्लिक कर देंगे। तो अभी हमारा ये जो ईमेल आईडी है इसी के अंदर एक वेरिफिकेशन कोड सेंड कर दिया गया है। तो अभी ये जो वेरिफिकेशन कोड है यहाँ पे एंटर करना होगा। अभी हम हमारे ईमेल आईडी को खोल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक वेरिफिकेशन ईमेल आ गया है और इसी के अंदर आपको वेरिफिकेशन कोड मिल जाएगा। तो मैं यहाँ से वेरिफिकेशन कोड को कॉपी कर लेता हूँ और फिर यहाँ पे आकर इस वेरिफिकेशन कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे नीचे वेरीफाई में क्लिक करूँगा और इसमें वेरीफाई में क्लिक करने के बाद हमारा ईमेल एड्रेस वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो ईमेल एड्रेस यहाँ पे वेरीफाई हो गया है। अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक रूट यूज़र का पासवर्ड देंगे, मतलब हमारा जो AWS account होगा उसके यहाँ पे पासवर्ड को सेट करना होगा। तो यहाँ पे मैं एक पासवर्ड एंटर कर देता हूँ और उसी सेम पासवर्ड को फिर से यहाँ पे रिपीट एक बार एंटर करना होगा और उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन ऐड करने का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पे आपको दो टाइप का कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा, पहला तो बिजनेस है और दूसरा है पर्सनल। तो अगर आप बिजनेस पर्पस में अकाउंट बना रहे हैं तो बिजनेस को सिलेक्ट कीजिए, नहीं तो पर्सनल को सिलेक्ट रहने दीजिए। तो यहाँ पे मैं पर्सनल को सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद नीचे फिर से मेरा जो फुल नेम है यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। फुल नेम एंटर करने के बाद नीचे मेरा फ़ोन नंबर एंटर करना होगा और उससे पहले मेरा जो कंट्री कोड है इसको भी मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा और उसके बाद मेरा जो टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है यहाँ पे एंटर कर दूँगा। उसके बाद आपको कंट्री में अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। इन दिस केस मैं इंडिया सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद मेरा जो नीचे एड्रेस फिल करने का ऑप्शन है यहाँ पे मैं मेरा एड्रेस को फिल कर दूंगा। तो यहाँ पे एड्रेस को फिल करने के बाद नीचे जो I have read and agree the terms and condition इसको आपको सिलेक्ट करना है और उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपका बिलिंग इन्फॉर्मेशन ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे बिलिंग इन्फॉर्मेशन में आप अपना क्रेडिट कार्ड डिटेल्स या डेबिट कार्ड डिटेल्स ऐड कर सकते हैं, जिसके अंदर आपका इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन ऑन होगा वही कार्ड आप ऐड कर सकते हैं। और जब यहाँ पे कार्ड ऐड करेंगे और उसके बाद जब इस अकाउंट को बनाएंगे तो आपका अकाउंट से टेम्परेली एक डॉलर यहाँ पे दिखा रहा है कि कटेगा, लेकिन अगर आप इंडिया से हैं तो सिर्फ टू रुपीज़ कटेगा।
तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, मेरा जो भी डेबिट कार्ड डिटेल्स है जिसके अंदर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन ऑन है उस कार्ड डिटेल्स को यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। उसके बाद नीचे आपको आना होगा, नीचे आकर आपको बिलिंग एड्रेस सेलेक्ट करना होगा। इससे पहले आपने जो बिलिंग एड्रेस ऐड किया था अगर उसी को रखना चाहते हैं तो उसी को यहाँ पे रख दीजिए, नहीं तो आप चेंज भी कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको पूछा जाएगा do you have a PAN. अगर आपके पास पैन कार्ड है तो यहाँ पे येस सेलेक्ट कर दीजिए, बट इन दिस केस मैं नो सेलेक्ट करूँगा। अगर मैं इसे सिलेक्ट नहीं करूँगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो इस केस में मैं नो सेलेक्ट रहने देता हूँ। और उसके बाद वेरीफाई एंड कंटिन्यू में क्लिक कर देता हूँ। वेरीफाई एंड कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद मेरे पास एक पेमेंट का पेज आ जाएगा। तो मेरा जो भी कार्ड डिटेल्स मैंने एंटर किया था इससे टू रुपीज़ चार्ज किया जाएगा और यहाँ पे मैं मेरा ओ टी पी एंटर कर देता हूँ। तो मेरा जो भी डेबिट कार्ड का ओ टी पी आया है यहाँ पे मैं एंटर करके सबमिट बटन में क्लिक कर देता हूँ। तो इसमें क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो भी पेमेंट है यहाँ पे हो गया है। तो पेमेंट को कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे आपको और एक स्टेप कंप्लीट करना होगा। यहाँ पे बता रहा है कि कंफर्म योर आइडेंटिटी, तो यहाँ पे आपको अपने आप को वेरीफाई करना होगा। मतलब आप एकदम जो राइट डिटेल्स देकर अपना अकाउंट बनाया इसको वेरीफाई करने के लिए आप अपना मोबाइल नंबर को यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं। तो मोबाइल नंबर को वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे आपको नीचे अपना मोबाइल नंबर फिर से एंटर करना होगा। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले मेरा जो भी कंट्री कोड है इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मेरा मोबाइल नंबर नीचे एंटर कर देता हूँ। और ऊपर में आपको टेक्स्ट मैसेज और वॉइस कॉल का ऑप्शन मिलेगा, तो मैं रिकमेंड करूँगा टेक्स्ट मैसेज को आप सिलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे नीचे जो भी कैप्चर इसको फिल कर देता हूँ और उसके बाद नीचे जो सेंड एसएमएस वाला बटन है इसमें क्लिक कर देता हूँ। तो इसमें क्लिक करने के बाद मेरा जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर किया गया था वो नंबर पे एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को मैं यहाँ पे एंटर कर दूंगा और उसके बाद कंटिन्यू बटन में क्लिक करूँगा। तो कंटिन्यू बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको और एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको सपोर्ट प्लान सेलेक्ट करने के लिए बताया जाएगा। तो यहाँ पे तीन टाइप का सपोर्ट प्लान देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन आपको मैं कहूँगा कि आप बेसिक सपोर्ट जो एकदम बिल्कुल फ्री में मिलता है उसी को आप सेलेक्ट रहने दीजिए और उसके बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आपको कंप्लीट साइन अप में क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी कंग्रेचुलेसन मैसेज आ गया है। अभी इसका मतलब यही है कि हमारा जो भी अकाउंट क्रिएशन प्रोसेस है एकदम कंप्लीट हो गया है। अभी हमें यहाँ पे थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा क्योंकि हमने जो भी अकाउंट बनाया है ये प्रॉपरली एक्टिवेट नहीं हुआ है। तो जब तक हमारे ईमेल में एक्टिवेशन का ईमेल नहीं आता है तब तक मुझे वेट करना होगा। तो अभी 10 मिनट हो गया है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक ईमेल आया है, your AWS account is ready. तो इस ईमेल को एक बार मैं खोल लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक अमेजॉन AWS की तरफ से यहाँ पे वेलकम मैसेज आ गया है। इसका मतलब यही है कि मेरा जो AWS account है वो एक्टिवेट हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, मेरा जो AWS account है इसको एक बार लॉगिन करके भी देखेंगे कि ये सही में एक्टिवेट हुआ है या नहीं। तो इसके लिए मैं फिर से A W S dot Amazon dot com में जाऊँगा।
तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे sign in to the console ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो इसमें आपको क्लिक करना होगा। और अगर ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये ऑप्शन आपको कहाँ से मिलेगा। सबसे पहले इस ऑप्शन से मैं एक बार बैक कर जाता हूँ और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं माई अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा और इसके अंदर आपको AWS management console का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इस ऑप्शन में भी आप क्लिक करके इस लॉगिन ऑप्शन में आ सकते हैं। तो यहाँ पे रूट यूज़र वाला जो ऑप्शन है इसको आप डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नीचे अपना ईमेल आईडी एंटर कीजिए और उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे कैप्चर आएगा, इस कैप्चर को आप प्रॉपरली फिल कर दीजिए। तो यहाँ पे मैं मेरा जो भी कैप्चर आया इसको फिल कर देता हूँ। उसके बाद सबमिट में क्लिक करूँगा और उसके बाद मेरा जो अकाउंट का पासवर्ड था उसको यहाँ पे एंटर कर दूंगा और इसे एंटर करने के बाद साइन इन में क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साइन इन में क्लिक करने के बाद मेरा जो भी AWS का डैशबोर्ड है यहाँ पे खोल के आ गया है। तो यहाँ से आकर आप AWS का जितने भी सर्विसेज है उसको अभी आप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सर्विस में जाऊँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी के सभी सर्विसेज यहाँ पे दिखाई दे रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे AWS का जो EC2 service है जो मुझे एक साल के लिए फ्री में मिलता है, अगर उसे यूज़ करना है तो उसके लिए क्या करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर मैं फ्री ट्रायल में चेक करूँगा तो यहाँ पे आप, आपको AWS का काफ़ी सारे फ्री सर्विसेज मिल जाएगा, जिसमें आपको एक साल के लिए फ्री ट्रायल मिलता है, जैसे EC2 सर्वर जिसमें आप अपना wordpress website को होस्ट कर सकते हैं और भी बहुत सारे यहाँ पे सर्विसेज है, यहाँ पे लिस्ट वाइज आप देख सकते हैं। अगर आपको अपना AWS account के अंदर अपना wordpress website को बिल्कुल फ्री में एक साल के लिए होस्ट करना है तो आप कर सकते हैं। इसके लिए भी मैंने एक अलग से ट्यूटोरियल्स वीडियो बनाया है जिसमें मैंने आपको दिखाया कि कैसे आप AWS के अंदर जो बिल्कुल फ्री का एक साल का होस्टिंग होता है उसके अंदर आप कैसे अपना wordpress website को होस्ट कर सकते हैं, उसको भी मैंने आपको प्रॉपरली गाइड करके दिखाया है, तो उसे आप देख सकते हैं। और अगर आपको प्रॉपरली कोई प्रीमियम सपोर्ट चाहिए तो आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली सपोर्ट करूँगा अपना wordpress website को इंस्टॉल करने के लिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।